हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि Sophos Firewall के किसी भी मॉडल का अगर हमें Firewall के firmware की ज़रूरत है अपग्रेड करने की या डाउनग्रेड करने की, उसको हम अलग से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। बेसिकली पहले हमारे पास लाइसेंसिंग पोर्टल हुआ करते थे जिसमें हम इजीली हम Firewall के firmware से वो डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। और या तो फिर हम अपने Firewall में लॉगिन करके अपने Firewall firmware के ऑप्शन में जाके वहाँ पे हम अपने को डाउनग्रेड एंड अपग्रेड कर सकते हैं। बट सपोज दैट आपके पास एक नया Firewall आता है, ठीक है, और उसमें आप अपने Firewall को अपग्रेड करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए पार्टिकुलर firmware कहाँ से आपको डाउनलोड करने को मिलेगा। तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पे है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि ये मेरा Firewall है, राइट, और इसका मुझे firmware अपग्रेड या डाउनग्रेड करना है। तो एक तो ऑप्शन आप होता है कि आप firmware पे जाके यहाँ से अपना, जैसे मेरा अभी nineteen point five three, five point three M R चल रहा है, राइट, मेरे पास ऑप्शन नीचे है कि मैं 20 अपग्रेड कर सकता हूँ या 5.4 अपग्रेड कर सकता हूँ। बट अगर कोई Firewall अलग से है, यानी मान लीजिए मेरा Firewall ख़राब हो जाता है, मेरे पास दूसरा Firewall मेरे पास आता है जब मैं आर एम ए क्लेम करता हूँ Sophos में जाके, Sophos सपोर्ट में जाके, और मेरे पास जब Firewall आ रहा है तो बेसिकली होता क्या है कि जो हमें Firewall मिलते हैं उसका firmware हमारे firmware से मैच नहीं करता है, जिससे क्या होता है कि जब हम अपना बैकअप रिस्टोर करते हैं नए Firewall पे, तो वहाँ पे वो एरर मैसेज देता है कि आपका जो firmware है इस firmware पे ये बैकअप आप रिस्टोर नहीं कर सकते बिकॉज ऑफ आपके पास पुराना firmware से, राइट। तो हमें नया firmware या पुराना firmware कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं अलग से, तो उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है कि cloud.sophos.com, जो कि हमारा सारा का सारा you know that के सारा लाइसेंसिंग पार्ट ही हमारा एक सिंगल कंसोल में हो गया, Sophos सेंट्रल जिसका नाम हम बोलते हैं, इसमें सारा का सारा आपका लाइसेंसिंग मर्ज हो गया है। सारे सारे लाइसेंस जो भी Sophos के प्रोडक्ट हैं आप यहाँ पे सिंगल पोर्टल में देख सकते हैं, ठीक है। तो मैं अपने पोर्टल में लॉगिन करके दिखा रहा हूँ आपको कहाँ से आप नॉर्मली firmware डाउनलोड कर सकते हैं। सो आप देख पा रहे हैं कि मैंने अपने Sophos सेंट्रल में लॉगिन कर लिया है, राइट। आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने अकाउंट में जाना है। अकाउंट में जाने के बाद से आपको लाइसेंसिंग पार्ट में जाना है। लाइसेंसिंग पार्ट में जाने के बाद यहाँ देख रहे हैं कि ये मेरा एंटीवायरस का लाइसेंस है और ये मेरे Firewall का लाइसेंस है, ठीक है। Firewall लाइसेंस टैब पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सारे मेरे फायरवॉल्स हैं। अब ये जो Firewall है इसका मॉडल नंबर आप चूज कर लीजिए कि आपका मॉडल नंबर एक्चुअली है क्या, ठीक है। तो जो इसका मॉडल नंबर है वो है XCS 2100। मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको ऊपर ही दिख जाएगा बेसिकली।
यहाँ पे आप देख रहे हैं X G S two one double zero, right, इक्कीस सौ मॉडल है हमारा। आपको यहाँ पे सेम मॉडल में जाना है, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है बेसिकली, ये जो ड्रॉप डाउन है। देन आपको यहाँ की लाइसेंसिंग सारी पता चल जाएंगी कि क्या लाइसेंसिंग आप यूज कर रहे हैं फिलहाल। यहाँ पे आप देख रहे हैं अदर्स ऑप्शन, एक्चुअली क्या है कि नॉर्मली ये दिखता नहीं है, दिखता इसलिए नहीं क्योंकि हमारा जो नॉर्मल पेज है वो हंड्रेड पे भी होता है, आपको उसको थोड़ा सा साइज छोटा करना होता है। जैसे ही साइज छोटा करेंगे, कंट्रोल प्लस माइनस करेंगे तो आपका साइज छोटा हो जाएगा जो आपके ब्राउजर की साइज है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये रिलीज डेट FirmwareDownload का ऑप्शन यहाँ पे दे रहा है, ठीक है। ये लेटेस्ट अभी मेरे पास डाउनलोडिंग करने का ऑप्शन दे रहा है। आप सेम मैंने जैसे आपको दिखाया था अपने Firewall में कि आप बैकअप में जाके और firmware पे जाएंगे तो सेम एक दो और ये तीसरा मेरा चल रहा है, ये मेरा पुराना firmware है, ठीक है। तो एक यानी 19.5.3, 5.4 एंड 20। सेम आप यहाँ पे देखेंगे 19.3, 5.4 एंड 20, ठीक है। तो आपको अब डाउनलोड करना है, तो जो भी है 5.4 डाउनलोड करना है या 20 डाउनलोड करना है, ठीक है। आपको नॉर्मली क्लिक करना है। यहाँ पे आपसे डिटेल्स मांगेगा बेसिकली, जो आपका लाइसेंसिंग पोर्टल एक्चुअली बोल सकते हैं कि एक टर्म एंड कंडीशंस है Sophos का, ठीक है। तो इसमें आपको first name, last name, company name, email address and email address and accept करके जैसे ही सबमिट करेंगे क्वेरी, आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। जैसे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, ये देखिए, जैसे ही मैंने अपनी डिटेल सबमिट करके दिया, इसने मेरे को एक लिंक दे दिया और ऑटोमेटिक मेरा जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो गया। अगर आपका ऑटोमेटिक डाउनलोड स्टार्ट नहीं होता है तो आपको साफ यहाँ पे मैसेज दे रहा है कि your download should begin automatically, if it does not click on the link below to begin. यानी आप नॉर्मली इस लिंक पे क्लिक करके भी डाउनलोड कर सकते हैं, या इस लिंक को आप किसी को भेज भी सकते हैं, वो वहां से डाउनलोड कर सकता है, ठीक है। तो ये एक्चुअली चेंज हुआ है। जब हमारा पुराना लाइसेंसिंग पोर्टल हुआ करता था, हमें जाके वहाँ से डाउनलोड करना पड़ता था, बट अब आपको firmware डाउनलोड करने के लिए आपको अपने क्लाउड Sophos सेंट्रल में लॉगिन करना पड़ेगा और वहाँ से जो मेथड मैंने आपको बताया है इसको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद से जैसे ही आपका डाउनलोड हो, अपना Firewall को आप डाउनग्रेड या अपग्रेड कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो बहुत सिंपल है, आप करके देखिए। कोई भी इसके लिए कोई क्वेरी हो प्लीज़ आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और लाइक्स एंड कमेंट ज़रूर करें। Thank you so much for watching my video. Thank you so much.